दोस्तों, अगर आप अपने बिजनेस को प्रमोट करना चाहते हैं प्रमोशनल मेल्स के ज़रिए, व्हाट्सएप मैसेजेस के ज़रिए, मोबाइल मैसेजेस के ज़रिए, तो ये वीडियो आपके काफ़ी काम की होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप फ्री में प्रमोशनल ईमेल्स भेज सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस भेज सकते हैं, मोबाइल फ़ोन के ऊपर एस एम एस भेज सकते हैं और किस तरीके से आप इस टूल का यूज़ करके ट्रांजैक्शनल मैसेजेस और डील्स वगैरह भी प्रमोट कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए इसे लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि सारी चीज़ें क्लियर कट आपको समझ में आ जाए और आप इस टूल का यूज़ करना सीख सकें। So hello everyone, welcome back to website support. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे गूगल में और यहाँ पे हम सर्च करेंगे ब्रेवो। ये वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी, ब्रेवो डॉट कॉम, जो कि फॉर्मली सेंड इन ब्लू के नाम से था। पहले इसका नाम सेंड इन ब्लू था, बाद में इसको चेंज करके ब्रेवो कर दिएगा। आपने ये लिंक ओपन कर लेनी है। Then आपने यहाँ प्राइसिंग के अंदर आनी है। आप यहाँ ब्रेवो के ऊपर देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिनका आप एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ मार्केटिंग प्लेटफॉर्म को चूज़ किया हुआ है, जिसके अंदर आपको एक डिस्कवर ब्रेवो का फ्री प्लान मिल जाता है, जिसके अंदर आप तीन सौ ईमेल्स पर डे सेंड कर सकते हैं, जिसके ऊपर कोई भी कैपिंग नहीं है। इसके अंदर आप transactional emails, S M S, WhatsApp campaigns वगैरह सारी चीज़ें बिल्कुल रन कर सकते हैं। तो अगर आपका बिजनेस छोटा है, स्टार्टिंग में आप अपने प्रमोशनल मैसेजेस वगैरह सेंड करना चाहते हैं, अपनी सर्विसेज को प्रमोट करना चाहते हैं, तो ये प्लान आपके लिए बेस्ट होने वाली है। तो हम यहाँ पे इस प्लान को चूज़ करेंगे, then sign up इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ब्रेवो के ऊपर हम अपना पहले एक अकाउंट ओपन कर लेंगे। आपने यहाँ पे चूज़ कर लेनी है गूगल, या आप कस्टम ईमेल्स वगैरह डाल के भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। Then आपने अपनी जीमेल अकाउंट, कोई सा भी अकाउंट चूज़ कर लेनी है, कंटिन्यू। Then आपने यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और कंपनी नेम फिल कर लेनी है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपकी कोई वेबसाइट है तो उसका यू आर एल यहाँ पे दे सकते हैं। अगर आपकी कोई वेबसाइट नहीं है तो I don't have website इसके ऊपर चेक कर देनी है, कंटिन्यू। अगेन आपने यहाँ पे कंपनी का इन्फॉर्मेशन, उसकी एड्रेस फिल करनी है। कंट्री हम यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे, कंटिन्यू। अब यहाँ हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बतानी है, तो हमने यहाँ पे अपने एम्प्लॉयज़ के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उसे चूज़ कर लेनी है, तो मैं यहाँ पे सिंगल रख देता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे how many contacts do you need to have, आप कितने कॉन्टैक्ट्स रखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ पंद्रह सौ से एक lakh. Okay, do you sell online, yes. Terms condition को एग्री करनी है, कंटिन्यू। अब यहाँ पे आपको इंडियन मोबाइल नंबर फिल करनी है, जिसके ऊपर आपको एक ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी ऑथेंटिकेशन करने के बाद से आपका अकाउंट सेटअप हो जाएगा। तो हमने ऑलरेडी अपना अकाउंट ब्रेवो के ऊपर सेटअप कर लिया हुआ है। अब मैं जल्दी से आपको अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर आपको क्या क्या ऐसे टूल्स मिलने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स मिलने वाले हैं, जिसका यूज़ करके आप अपने बिजनेस को और भी ग्रो कर सकते हैं। अकाउंट सेटअप होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे कि कॉन्टैक्ट का। इसके अंदर आप कॉन्टैक्ट को इंपोर्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे कुछ कॉन्टैक्ट्स को इंपोर्ट किया हुआ है। कॉन्टैक्ट इंपोर्ट करने के लिए आप यहाँ इंपोर्ट कॉन्टैक्ट्स इसके अंदर जाएंगे और यहाँ पे आप अपने फाइल्स को जैसे कि C S V, X S Rs और टी एक्स टी फाइल्स वगैरह के ज़रिए आप अपने ईमेल्स, अपने कॉन्टैक्ट्स वगैरह को इंपोर्ट कर सकते हैं। चाहे तो आपको कॉपी पेस्ट करनी है तो आपने इस ऑप्शन को चूज़ करनी है और वहाँ से कॉपी करके सिंपली इसके अंदर आपने पेस्ट कर देनी है। आपका एक कॉन्टैक्ट फाइल क्रिएट हो जाएगा। अगर आप किसी अनदर टूल का यूज़ करके अपने कॉन्टैक्ट को इम्पोर्ट करना चाहते हैं तो इसके अंदर आप जा करके यहाँ टूल्स के माध्यम से अपने कॉन्टैक्ट को इम्पोर्ट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं कैंपेन्स के अंदर कि किस तरीके से हम ब्रेवो को यूज़ करके अपना प्रमोशनल मेल्स फ्री में सेंड कर सकते हैं, बल्क मेल फ्री में सेंड कर सकते हैं। उसके लिए हमने कैंपेन क्रिएट करनी होती है। कैंपेन क्रिएट करने के लिए हम यहाँ कैंपेन्स के अंदर आएंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा email campaigns, S M S campaign, WhatsApp campaign और वेब पुश नोटिफिकेशन का भी कैंपेन आप यहाँ पे रन कर सकते हैं। इसके अंदर आपको प्री डिज़ाइन टेम्पलेट्स भी मिल जाते हैं और यहाँ पे आप ऑटोमेशन के ज़रिए भी अपना कैंपेन चला सकते हैं। ट्रांजैक्शनल मैसेजेस वगैरह भी आप ए पी आई के ज़रिए सेटअप कर सकते हैं, जिससे कि आपकी साइट के ऊपर कोई ट्रांजैक्शन करता है तो उसकी ट्रांजैक्शनल मैसेजेस आप यहाँ ब्रेवो के ज़रिए सेंड कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कोई भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, हमने खुद इसको ट्राई किया हुआ है। मुझे ये वेस्ट लगा, इसलिए मुझे लगा कि मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊं कि कैसे आप भी इसका यूज़ करके अपने bulk emails, अपने प्रमोशनल मैसेजेस वगैरह को सेंड कर सकते हैं और अपने बिजनेस को, अपने सर्विसेज को ग्रो कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि हमने ईमेल कैंपेन सेटअप करनी है तो हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे ईमेल। हमने यहाँ पे ऑलरेडी एक ईमेल कैंपेन ट्रायल के लिए सेटअप किया हुआ था, जो कि चार लोगों को हमने सेंड किया हुआ था, चार रिसिपेंट, जिसमें से एक ने ओपन किया हुआ है। अब इसका अगर हम यहाँ पे डिटेल में एनालिटिक्स देखना चाहते हैं तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमारे सामने कुछ इस तरीके की पूरी समरी ओपन होके आ जाएगी, जिसके अंदर सारी डिटेल्स, सारे एनालिटिक्स वगैरह यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। हम यहाँ वापस से बैक आ जाते हैं। अब हमने कैंपेन क्रिएट करनी है तो यहाँ क्रिएट कैंपेन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम अपनी कैंपेन का एक नाम दे देंगे, क्रिएट कैंपेन। अब हमने यहाँ पे सेंडर को कॉन्फ़िगर करनी है, तो जैसे कि ये हमारा ईमेल आईडी यूज़ होगा, हमारा जो बिजनेस नेम है वो बिजनेस नेम हमारा यहाँ पे रहेगा। आप इसे चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। ओके, हम इसे सेव कर देंगे। Then recipient, यानी कि किन लोगों को हम ये कैंपेन सेंड करना चाहते हैं, तो ऐड रिसिपिएंट के अंदर हम आएंगे। यहाँ पे हम सेंड टू, इसके अंदर हम कॉन्टैक्ट को चूज़ कर लेंगे। तो जो भी कॉन्टैक्ट हमने कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर डाला हुआ है उसकी लिस्ट हमें यहाँ पे शो कर जाएगी। हम उस लिस्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि रिसेंटली हमने ये कॉन्टैक्ट लिस्ट यूज़ किया हुआ था, तो मैं इसी को यहाँ पे पिक कर लेता हूँ।
ओके, then again हम यहाँ पे सेव करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि रिमाइनिंग ईमेल्स यहाँ पे दो सौ छियानवे, यानी कि चार ईमेल्स हमने ऑलरेडी पहले सेंड कर लिया हुआ था। अब यहाँ पे दो ईमेल्स हम और सेंड करना चाहते हैं तो ये इसके अंदर माइनस हो जाएगा, यानी कि आपको यहाँ पे रियली में तीन सौ ईमेल्स का कैंपेन सेंड करने का डेली का ऑप्शन मिल रहा है, जो कि बिल्कुल फ्री है। हम यहाँ इसे सेव कर देंगे तो ये हमारा रेसिपेंट भी यहाँ पे रेडी हो जाएगा। अब हम यहाँ पे अपने ईमेल का सब्जेक्ट डालेंगे। आप यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन को क्रिएट करने के लिए ए आई का भी यूज़ कर सकते हैं। ए आई भी इसके अंदर इनबिल्ट है। हम यहाँ पे डाल देते हैं एक सब्जेक्ट लाइन। ओके, ये हमारा सब्जेक्ट लाइन हो गया। हम इसे सेव कर देंगे। उसके बाद हमने यहाँ डिज़ाइन के अंदर आनी है, स्टार्ट डिज़ाइनिंग, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्री डिज़ाइन टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ हम टेम्पलेट गैलरी के अंदर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्री डिज़ाइन टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जिन्हें आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हम यहाँ पे इस टेम्पलेट को चूज़ कर लेते हैं, यूज़ टेम्पलेट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसके अंदर जो भी मॉडिफिकेशन है वो हम यहाँ पे कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम अपनी कंपनी का नाम दे देंगे और जो भी कैंपेन से रिलेटेड इमेजेस हैं, उसके टेक्स्ट हैं, उसकी जो भी आउटलाइंस हैं, मैसेजेस हैं, वो हम यहाँ पे फिल कर देंगे। इसके अंदर हम कोई लिंक इंक्लूड करना चाहते हैं तो वो हम यहाँ पे सारी चीज़ें इंक्लूड कर देंगे। उसके बाद सेव एंड क्वाइट पे हम क्लिक करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन भी रेडी हो चुका है। हम यहाँ एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आप इसको पर्सनलाइज भी कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर्सनलाइज के ऊपर क्लिक करेंगे और इंटर पर्सनलाइज के अंदर हम जाएंगे तो अगर किसी कंपनी के नेम या किसी के नेम से आपको ये ईमेल कैंपेन क्रिएट करनी है तो आप यहाँ पे इसको पर्सनलाइज कर सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसको पर्सनलाइज ना करें। अब अगर आप चाहते हैं कि किसी अनदर ईमेल के ऊपर आपको रिप्लाई आए इस कैंपेन का तो आप इस ऑप्शन को चूज़ करेंगे और यहाँ पे वो ईमेल फिल कर सकते हैं। Activate Google Analytics tracking, Google Analytics का ट्रैकिंग भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि सब्सक्रिप्शन के अंदर आप किसी दूसरे कस्टम पेज को अनसब्सक्राइब पेज रखना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपने एज it is रहने देनी है। सेव इसके ऊपर क्लिक करनी है। अब आपका कैंपेन यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हमने यहाँ पे शेड्यूल के अंदर आनी है और इस कैंपेन को अगर अभी सेंड करना चाहते हैं या इसको शेड्यूल फॉर लेटर करना चाहते हैं, सेंड एट बेस्ट टाइम, जो बेस्ट टाइम हो उस टाइम पे आप सेंड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सेंड now इसके ऊपर चूज़ कर लेता हूँ और सेंड now पे क्लिक करता हूँ।
तो ये हमारा कैंपेन अब क्रिएट हो चुका है और ये सक्सेसफुली अब ये शेड्यूल भी हो चुका है, जो कि अभी डिलीवर हो जाएगा। अब हम यहाँ पे इस पेज को एक बार रिफ़्रेश करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो टेस्ट कैंपेन है वो अभी शेड्यूल्ड है। ये शेड्यूल्ड इसलिए है क्योंकि अभी हमने ये कैंपेन ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट, जो कि रात को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस समय हमने इस कैंपेन को क्रिएट किया हुआ है। तो इस टाइम पे कोई भी कैंपेन आप सेंड नहीं कर सकते। इसका भी एक टाइम होता है जिस टाइम पे आप अपने कैंपेन्स वगैरह, अपने प्रमोशनल मेल्स, प्रमोशनल मैसेजेस वगैरह को सेंड कर सकते हैं। तो ये अर्ली मॉर्निंग यानी कि नौ बजे से नौ बजे यह हमारा जो भी कैंपेन है वो रन करना शुरू हो जाएगा और इसके सारे जो भी प्रमोशनल मैसेजेस हैं जिस कंटेक्ट को हमने चूज़ किया हुआ है अपने लिस्ट के अंदर उनको ये सेंड हो जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पे एस एम एस का कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेजेस का कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, वेब पुश का नोटिफिकेशन का आप कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप कोई डील कैंपेन क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डील्स का भी कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको बिज़नेस मैनेज करने के लिए कोई इंटरनेशनल नंबर चाहिए तो आपको यहाँ पे एक नंबर भी प्रोवाइड कर दिया जाता है जो कि आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ब्रेवो का यूज़ करके अपने बिजनेस को फ्री में प्रमोशनल मैसेजेस, प्रमोशनल ईमेल्स के ज़रिए प्रमोट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो के माध्यम से आपने जान लिया होगा कि आपको कौन सी टूल ऐसे यूज़ करनी है जिसके माध्यम से आप अपने प्रमोशनल मैसेजेस वगैरह को फ्री में सेंड कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आपको इस टूल के बारे में डिटेल ट्यूटोरियल चाहिए तो आप नीचे हमें कमेंट करके बताइए, ताकि इस टूल के ऊपर हम डिटेल ट्यूटोरियल्स क्रिएट करके आपको सिखाएं कि किस तरीके से आपको ब्रेवो के सारे टूल्स को यूज़ करनी है। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।